क्लास टेंथ इकोनॉमिक्स अध्याय तीन, मुद्रा और साख। मुद्रा विनिमय की एक का एक माध्यम। मुद्रा का इस्तेमाल हमारे रोज़ाना जीवन का एक बहुत बड़ा हिस्सा है। अपने चा, चारों तरफ़ देखिए, आप किसी एक दिन में मुद्रा से जुड़े कई सौदे की पहचान कर सकते हैं। क्या आप इनकी एक सूची बना सकते हैं? बहुत से लेन देन में आप देखेंगे कि मुद्रा के ज़रिए वस्तु खरीदी और बेची जा सक, जा रही है। ऐसे कुछ लेन देन में मुद्रा के बदले सेवाएँ प्रदान की जा रही है, लेकिन कुछ मामलों में ही हो सकता है जहाँ लेन देन के वक्त मुद्रा कोई आदान प्रदान न हो, केवल बाद में भुगतान करने का वादा हो। क्या आपने कभी सोचा है कि खरीदारी मुद्रा के ज़रिए क्यों होती है? कारण बहुत सरल है, जिस व्यक्ति के पास मुद्रा है, वह इसका विनिमय किसी वस्तु या सेवा खरीदने के लिए आसानी से कर सकता है। इसलिए हर कोई मुद्रा के रूप में भुगतान लेना पसंद करता है। फिर उस मुद्रा का इस्तेमाल अपनी ज़रूरत से चीज़ें खरीदने के लिए करता है। एक जूता निर्माता का उदाहरण देखते हैं, वह बाज़ार में जूता बेचकर गेहूँ खरीदना चाहता है। जूता बनाने वाला पहले जूतों के बदले मुद्रा प्राप्त करेगा और फिर इस मुद्रा का इस्तेमाल गेहूँ खरीदने के लिए करेगा। जरा सोचिए, जूता निर्माता यदि बिना मुद्रा का इस्तेमाल किए जूता का सीधे गेहूँ के विनिमय करता तो उसे कितनी कठिनाई होती। उसे गेहूँ उगाने वाले ऐसे किसान को खोजना पड़ता जो केवल गेहूँ बेच, बेचना चाहता है, बल्कि साथ में जूते भी खरीदना चाहता हो। अर्थात दोनों पक्ष एक दूसरे के चीज़ें खरीदे और बेचने के सहमति रखे। इसे आवश्यकताओं का दोहरा संयोग कहा जा सकता है। एक व्यक्ति जो वस्तु बेचने की इच्छा रखता है, वही वस्तु दूसरी व्यक्ति को खरीदने की भी इच्छा रखता हो। वस्तु विनिमय प्रणाली में जहाँ मुद्रा का उपयोग किए बिना वस्तुओं का विनिमय होता है, वहाँ आवश्यकताओं का दोहरा संयोग होना अनिवार्य विशिष्टता है। आपके गेहूँ, ये आदमी कह रहा है, आपके गेहूँ के लिए मैं आपको जूते दूँगा। मुझे जूते नहीं चाहिए, मुझे कपड़े चाहिए। वस्तु विनिमय प्रणाली का ये है, मुझे जूते चाहिए लेकिन मेरे पास गेहूँ नहीं है। कुम्हार कह रहा है, सबकी अपनी अपनी अलग ज़रूरतें हैं। इसकी तुलना में ऐसी अर्थव्यवस्था जहाँ मुद्रा का प्रयोग होता है, मुद्रा महत्वपूर्ण मध्यवर्ती भूमिका प्रदान करके आवश्यकताओं के दोहरे संयोग की ज़रूरत को ख़त्म कर देती है। फिर जूता निर्माता के लिए ज़रूरी नहीं रह जाता कि वे कैसे किसान को ढूंढे जो न केवल उसे जूते।
खरीदे, बल्कि साथ साथ गेहूँ भी बेचे। उसे केवल अपने जूते के लिए खरीदार ढूंढना है। एक बार उसने जूते मुद्रा में बदल लिए तो वह बाज़ार में गेहूँ या अन्य कोई वस्तुएँ खरीद सकता है। क्योंकि मुद्रा विनिमय प्रक्रिया में मध्यस्थता का काम करती है, इसे विनिमय का माध्यम कहा जाता है। मुद्रा के प्रयोग से वस्तुओं के विनिमय में सहूलियत कैसे आती है? आपने अभी देख चुक देख चुके हैं आप। क्या आप कुछ उदाहरण सोच सकते हैं जहाँ वस्तुओं तथा सेवाओं के विनिमय या मजदूरी की अदायगी वस्तु विनिमय प्रणाली के ज़रिए हो रही है? प्रारंभिक आहत सिक्के लगभग पच्चीस सौ वर्ष पुराने सिक्के देखिए। गुप्तकालीन सिक्के हैं, गुप्त काल के, तुगलक काल के सिक्के हैं, अकबर कालीन सोने के सिक्के मोहरे हैं, आधुनिक सिक्का एक रुपये का। चलिए मुद्रा के आधुनिक रूप देखते हैं। हमें, हमने देखा कि मुद्रा ऐसी चीज़ है जो लेन देन में विनिमय का माध्यम बन सकती है। सिक्कों के चलन से पहले तरह तरह की चीज़ें मुद्रा के रूप में इस्तेमाल की जाती थी। उदाहरण के लिए बहुत प्रारंभिक काल से ही भारतीय अनाज और पशु का मुद्रा के रूप में इस्तेमाल करते थे। इसके बाद सोना, चांदी और तांबे जैसी धातुएँ के सिक्के का चलन हुआ, जिसका चलन पिछली सदी तक रहा। करेंसी, मुद्रा के आधुनिक रूपों में करेंसी कागज़ के नोट और सिक्के शामिल है। वे चीज़ें जो पहले मुद्रा के रूप में प्रयोग की जाती थी, उसके विपरीत आधुनिक मुद्रा बहुमूल्य धातुओं जैसे सोना, चांदी और तांबे के बने सिक्के से बनी है। अनाज और अनाज और पशुओं की तरह वे रोज़मर्रा की चीज़ें भी नहीं हैं। आधुनिक मुद्रा का इस प्रकार का अपना कोई इस्तेमाल नहीं है। फिर इसे इसे विनिमय का माध्यम क्यों स्वीकार किया गया? इसे विनिमय का माध्यम इसलिए स्वीकार किया जाता है क्योंकि किसी देश की सरकार इसे प्राधिकृत करती है। भारत में भारतीय रिजर्व बैंक केंद्रीय सरकार की तरफ़ से के करेंसी नोट जारी करता है। भारतीय कानून के अनुसार किसी व्यक्ति का, व्यक्ति या संस्था को मुद्रा जारी करने की इजाज़त नहीं है। इसके अलावा कानून विनिमय के माध्यम के रूप में रुपए का इस्तेमाल करने की वैधता प्रदान करता है। इसे भारत में सौदे में अदायगी के लिए माना, मना नहीं किया जा सकता। भारत में कोई व्यक्ति कानूनी तौर पर रुपयों के अदायगी को अस्वीकार नहीं कर सकता, इसलिए रुपया व्यापक स्तर पर विनिमय का माध्यम स्वीकार किया गया है। बैंकों में निक्षेप, लोग मुद्रा बैंकों में निक्षेप के रूप में भी रखते हैं। किसी समय पर लोगों को रोज़मर्रा की आवश्यकताओं के लिए कुछ ही करेंसी की ज़रूरत होती है। उदाहरण के लिए हर महीने के आखिर में वेतन वाले मजदूरों के अतिरिक्त नकद होता है।
लोग इस इस अतिरिक्त नकद का क्या करते हैं? वे इसे बैंकों में अपने नाम से खाता खोलकर जमा कर देते हैं। बैंक ये जमा स्वीकार करते हैं और इस पर सूद भी देते हैं। इस तरह लोगों का धन बैंकों के पास सुरक्षित रहता है और इस पर सूद भी मिलता है। लोगों को अपनी आवश्यकता के अनुसार इसमें से धन निकालने की सुविधा भी उपलब्ध होती है। चूँकि बैंक खाते में जमा धन को मांग के ज़रिए निकाला जा सकता है, इसलिए इस जमा को मांग जमा कहा जाता है। मांग जमा एक अन्य दिलचस्प सुविधा देता है। यह सुविधा इसे मुद्रा का विनिमय का माध्यम महत्वपूर्ण लक्ष्य प्रदान करती है। आपने नकद के बजाय चेक से भुगतान करने के बारे में सुना होगा। चेक से भुगतान के लिए भुगतानकर्ता जिस एक सेकेंड जिसका किसी बैंक में खाता है, एक निश्चित रकम के लिए चेक काटता है। चेक चेक एक ऐसा कागज़ है जो बैंक को किसी व्यक्ति के खाते से चेक पर लिखे नाम के लिए दूसरे व्यक्ति को एक खास रकम का भुगतान करने का आदेश देता है। आइए यह जानने की कोशिश करते हैं कि चेक द्वारा भुगतान कैसे होता है तथा इसके एक उदाहरण के द्वारा, इसके उदाहरण द्वारा करते हैं। चेक द्वारा भुगतान। जूता निर्माता एम सलीम को चमड़ा आपूर्तिकर्ता को भुगतान करना है और इसके लिए वह एक विशेष रकम चेक लिखता है। अर्थात जूता निर्माता अपने बैंक को चमड़ा आपूर्तिकर्ता को यह रकम देने का आदेश देता है। चमड़ा आपूर्तिकर्ता यह चेक ले जाकर अपने बैंक खाते में जमा कर देता है। धन एक बैंक खाते से दूसरे बैंक खाते के लिए कुछ दिनों में अंतरित हो जाता है। यह लेन देन बिना नकद की अदायगी को पूरा हो जाता है। चेक नंबर ये होता है सिक्स डिजिट का। बैंक शाखा, बैंक द्वारा प्रयुक्त कोड होता है और ये यहाँ पे अमाउंट है। चलिए आगे चलते हैं। इस तरह हम देखते हैं कि मांग जमा में मुद्रा के अनिवार्य लक्षण मिलते हैं। मांग जमा के बदले चेक लिखने की सुविधा के बिना नकद का इस्तेमाल किए सीधा भुगतान करना संभव हो जाता है। चूँकि मांग जमाओं को करेंसी के साथ साथ व्यापार स्तर पर भुगतान का माध्यम स्वीकार किया जाता है, इसलिए आधुनिक व्यवस्था में इसे मुद्रा समझा जाता है। जहाँ आपको बैंक की भूमिका को याद रखना होगा। बैंक के लिए इस जमा के बदले कोई भी मांग जमा एवं भुगतान नहीं होगा। मुद्रा के आधुनिक रूप करेंसी और जमा आधुनिक बैंक प्रणाली की कार्यप्रणाली में बहुत करीब से जुड़े हुए हैं। आओ इन पर विचार करें। एम सलीम भुगतान के लिए बीस हजार रुपये नकद निकालना चाहता है। इसके लिए वह चेक कैसे लिखेगा? सही तो सलीम और प्रेम के बीच लेन देन के बाद सलीम के बैंक खाते में शेष बढ़ जाता है, प्रेम के बैंक खाते में शेष बढ़ जाता है। सलीम के बैंक खाते में शेष घट जाता है, प्रेम के बैंक खाते में शेष बढ़ जाता है। सलीम के बैंक खाते में शेष बढ़ जाता है, प्रेम के बैंक खाते में शेष घट जाता है। सलीम भुगतान कर रहा है, नगद निकालना चाहता है, उसके लिए उसका तो उस, उसके अकाउंट में से घट जाएगा ना। मांग जमा मुद्रा क्यों समझा जाता है? बैंकों की ऋण संबंधी गतिविधियाँ। बैंकों की कहानी आगे बढ़ाते हैं। बैंक जनता से जो धन जमा खातों में स्वीकार करते हैं उसका क्या करते हैं? यहाँ एक दिलचस्प क्रियाविधि काम करती है। बैंक जमा रकम का एक छोटा हिस्सा अपने पास नकद के रूप में रखते हैं। उदाहरण के लिए आजकल भारत में बैंक जमा का केवल पंद्रह प्रतिशत हिस्सा नकद के रूप में अपने पास रखते हैं। इसे किसी एक दिन में जमाकर्ताओं द्वारा धन निकालने की संभावनाओं को देखते हुए प्रावधान किया जाता है। चूँकि किसी एक विशेष दिन केवल कुछ जमाकर्ता ही नकद निकालने के लिए आते हैं, इसलिए बैंक का काम इसे नकद से आराम से चलता है। बैंक राशि, बैंक जमा राशि एक बड़े भाग को ऋण देने के लिए इस्तेमाल करते हैं। विभिन्न आर्थिक गतिविधियों के लिए ऋण की बहुत मांग रहती है। हम इसके बारे में आगे आने वाले खंडों में पढ़ेंगे। बैंक जमा राशि का लोगों की ऋण आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। इस तरह बैंक जिनके पास अतिरिक्त राशि जमाकर्ता एवं जिन जिन्हें राशि की जरूरत है कर्जदार जो होते हैं के बीच मध्यस्थता का काम करती है। बैंक जमा पर जो ब्याज देते हैं उससे ज़्यादा ब्याज ऋण पर लेते हैं। ब्याज कर्जदारों के लिए गए ब्याजों और जमाकर्ताओं को दिए गए ब्याज के बीच के अंतर बैंकों के आय का प्रमुख स्रोत है। अगर सभी जमाकर्ता एक ही समय में अपनी धनराशि की मांग करने बैठ बैंक पहुँच गए तो क्या होगा? जमाकर्ता लोग जमा करते हैं जो धन निकालते हैं और ब्याज पाते हैं, बैंक की आय बढ़ती है। ऋण लेते हैं कर्जदार लोग ऋण लौटाते हैं और ब्याज देते हैं।
साख की दो विभिन्न स्थितियाँ। हमारी रोज़मर्रा की गतिविधियों में ऐसे बहुत से लेन देन हैं जहाँ किसी न किसी रूप में ऋण का प्रयोग होता है। ऋण उधार हमारे तात्पर्य एक सहमति से है जहाँ साहूकार कर्ज को धन, वस्तु एवं सेवाएँ मुहैया कराता है और बदले में भविष्य में, में कर्जदार से भुगतान करने का वादा कर, कर लेता है। अब हम निम्नलिखित दो उदाहरणों के द्वारा देखते हैं कि ऋण की क्या भूमिका होती है। त्योहारों का मौसम। अब दो महीने के बाद त्योहारों का मौसम है और जूता निर्माता सलीम के पास शहर के एक बड़े व्यापारी तीन हज़ार जो जोड़ी जूते की मांग आती है, जिसे उसे एक महीने के अंदर पूरा करना है। उत्पादन के काम को समय पर पूरा करने के लिए सलीम को सिलाई और चिपका चिपकाने के काम के लिए अतिरिक्त मजदूर रखने की आवश्यकता है। उसे कच्चा माल भी खरीदना है। इन सभी खर्चों को पूरा करने के लिए सलीम दो स्रोतों से ऋण लेता है। पहला, वह चमड़ा व्यापारी को चमड़ा अभी देने का प्रस्ताव रखता है और बाद में भुगतान करने का वादा करता है। दूसरा, वह इस बड़े व्यापारी से हज़ार जूतों के लिए अग्रिम भुगतान के रूप में नगद कर्ज लेता है तथा महीना खत्म होने से पहले पूरा ऑर्डर पहुँचाने का वादा करता है। महीने के आखिर में सलीम जूते पहुँचाने का काम कामयाब होता है। उसे अच्छा खासा लाभ होता है और वह उधार उधार लिए धन की अदायगी भी कर देता है। सलीम उत्पादन के लिए कार्यशील पूंजी की जरूरत को ऋण के द्वारा पूरा करता है। ऋण उसे उत्पादन के कार्यशील खर्चों तथा उत्पादन को समय पर पूरा करने में मदद करता है। वह अपनी कमाई बढ़ा पाता है। इस प्रकार ऋण एक महत्वपूर्ण तथा सकारात्मक भूमिका अदा कर रहा है। स्वप्ना की समस्या। एक छो छोटी किसान स्वप्ना अपनी तीन एकड़ ज़मीन पर मूंगफली उगाती है। वह इस उम्मीद पर कि फसल तैयार होने पर कर्ज को अदा कर देगी, खेती के खर्चे के लिए साहूकार से ऋण लेती है। फसल पर कीटनाशकों के हमले से फसल बर्बाद हो जाती है। हालाँकि स्वप्ना फसल पर महँगी कीटनाशक दवाइयाँ छिड़कती है, उससे कोई खास फर्क नहीं पड़ता। वह साहूकार का कर्ज लौटाने में असफल रहती है और साल के अंदर यह कर्ज बड़ी रकम बन जाता है। अगले साल स्वप्ना खेती के लिए दोबारा उधार लेती है। इस साल फसल सामान्य रहती है, लेकिन इतनी कमाई नहीं होती कि वह अपना कर्ज वापस कर सके। वह कर्ज में फंस फंस जाती है। उसे कर्ज को चुकाने के लिए अपनी ज़मीन का कुछ हिस्सा बेचना पड़ता है। ग्रामीण क्षेत्रों में साख की मुख्य मांग फसल।
उगाने के लिए होती है। फसल उगाने में बीज, खाद, कीटनाशक दवाओं, पानी, बिजली, उपकरणों की मरम्मत इत्यादि पर काफ़ी खर्च होता है। इन आगतों को खरीदने और फसल की बिक्री होते होने के बीच कम से कम तीन चार महीने का अंतराल होता है। आमतौर पर से किसान ऋतु के आरंभ में फसल उगाने के लिए उधार लेते हैं और फसल तैयार होने के बाद वापस कर देते हैं। उधार की अदायगी मुख्यतः फसल की कमाई पर निर्भर है। स्वप्ना के मामले में फसल बर्बाद हो जाने से कर्ज की अदायगी असंभव हो गई। उसे कर्ज उतारने के लिए अपनी ज़मीन का कुछ हिस्सा बेचना पड़ा। ऋण ने स्वप्ना की कमाई को बढ़ाने के बजाय उसकी स्थिति और बदतर कर दी। इसे आम भाषा में कर्ज जाल कहा जाता है। इस मामले में ऋण ऋण कर्जदार को ऐसी परिस्थिति में धकेल देता है जहाँ से बाहर निकलना काफ़ी कष्टदायक होता है। एक स्थिति में ऋण आय बढ़ाने में सहयोग करता है जिसमें व्यक्ति को स्थिति पहले से बेहतर हो जाती है। दूसरी स्थिति में फसल बर्बाद होने के कारण ऋण व्यक्ति को अपने जाल में फंसा लेता है। स्वप्ना को कर्ज उतारने के लिए अपनी ज़मीन का एक हिस्सा बेचना पड़ता है। स्पष्ट है कि उसकी स्थिति पहले की तुलना में बदतर हुई। ऋण उपयोगी होना या नहीं, यह परिस्थिति के खतरे और हानि होने पर प्राप्त सहयोग की संभावना पर निर्भर करता है। निम्नलिखित तालिकों को पूरा कीजिए। उन्हें ऋण की आवश्यकता क्यों पड़ी? स्वप्ना को खेती के लिए, सलीम को जूते बनाने के लिए। जोखिम क्या था कि वह पूरा कर पाएगा कि नहीं जो डिमांड था, और स्वप्ना की खेती कीटनाशक से बर्बाद हो गई थी। परिणाम क्या हुए ये तो आप देख ही चुके कहानी में। मान लीजिए सलीम को व्यापारियों से ऑर्डर मिलते रहते हैं, छः साल बाद उसकी स्थिति क्या होगी? उसके पास बहुत ज़्यादा पैसा हो जाएगा, अच्छा इनकम होगा। कौन से कारण है जो स्वप्ना की स्थिति को जोखिम भरा बनाते हैं? निम्नलिखित कारकों में से चर्चा की। कीटनाशक दवा या साहूकारों की भूमिका, मौसम जोखिम भरा बनाते हैं। मौसम हो सकता है क्योंकि अच्छी फसल नहीं होती है। ऋण की शर्तें। हर ऋण समझौते में ब्याज दर निश्चित कर दी जाती है जिसे कर्जदार महाजन को मूल रकम के साथ अदा करता है। इसके अलावा उधारकर्ता कोई समर्थक ऋणधार गिरवी रखने के लिए की, की मांग कर सकता है। समर्थक ऋणात्मक ऋणधारा ऐसी संपत्ति है जिसका मा, मालिक कर्जदार है, जैसे कि भूमि, इमारत, गाड़ी, पशु, बैंक में पूंजी, और इसका इस्तेमाल वह उधारदाता को गारंटी देने के, के रूप में करता है जब तक कि ऋण का भुगतान नहीं हो जाता। यदि कर्जदार उधार वापस नहीं कर पाता तो उधारदाता को भुगतान प्राप्ति के लिए संपत्ति या समर्थन ऋण ऋणधार बेचने का अधिकार होता है। संपत्ति जैसे कि जमीन, बैंक में जमा पूंजी, पशु इत्यादि। समर्थन ऋण समर्थक ऋणदा ऋणदार के आम उदाहरण हैं जिनका उपयोग कर्ज लेने के लिए किया जाता है। आवास ऋण। मेघा ने घर खरीदने के लिए बैंक से पाँच लाख रुपए का कर्ज लिया। इस कर्ज को ब्याज की वार्षिक दर बारह प्रतिशत है और इस कर्ज को दस साल में मा दस साल में मासिक किस्तों में लौटाया जाना है। मेघा को बैंक से कर्ज लेने से पहले उसे अपनी नौकरी और वेतन संबंधी रिकॉर्ड दिखाने पड़ते हैं। बैंक नए घर के सभी कागज ऋणदार के रूप में रख लेता है, जिसे मेघा द्वारा ब्याज समेत कर्ज लौटाने पर वापस किया जाएगा। मेघा के आवास ऋण से निम्नलिखित विवरणों की पूर्ति करें। ब्याज दर, सम, समर्थक ऋणदार, आवश्यक कागजात और भुगतान के तरीकों को संयुक्त रूप से ऋण की शर्तें कहा जाता है। ऋण की शर्तों में एक ऋण व्यवस्था से दूसरे ऋण व्यवस्था में काफी फर्क आ जाता है। कर्ज की शर्तें उधारदाता और कर्जदार की प्रकृति पर निर्भर करती है। अगले भाग में ऐसे उदाहरण दिए गए हैं जहां विभिन्न ऋण व्यवस्थाओं में ऋण की शर्तें अलग अलग हैं। क्वेश्चन है, देख लीजिएगा। विविध प्रकार के साख प्रबंध एक गांव का उदाहरण। रोहित और रंजन कक्षा में ऋण की शर्तों के बा के बारे में पढ़ना खत्म किया था। वे अपने इलाके में प्रचलित विविध प्रकार के ऋण प्रबंधों को जानने के उत्सुक थे। कौन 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 लोग उधार ले देते हैं और कर्जदार कौन है? ऋण की शर्तें क्या थी? उन्होंने अपने गांव के कुछ लोगों से बात करने का फैसला किया। आगे उनका लेख पढ़ सकते हैं। पंद्रह नवंबर दो हज़ार उन्नीस को हम सीधा उन खेतों में जाते हैं जहां इस समय अधिकतर किसान और मजदूर काम कर रहे होंगे। खेतों में आलू की फसल लगी हुई है। पहले हम सोनपुर, एक छोटा सा गांव जहां सिंचाई की सुविधा मौजूद है, के एक छोटे किसान श्यामलाल से मिले। श्यामलाल का कहना है और यहाँ से अब हम अरुण से मिलते हैं जो एक किसान मजदूर के का निरीक्षण कर रहा है। अरुण के पास सात एकड़ ज़मीन है। अरुण सोनपुर के उन कुछ लोगों के में से है जिसे खेती के लिए बैंक से ऋण मिला है। इस ऋण का वार्षिक ब्याज साढ़े आठ प्रतिशत है और इसे अगले तीन वर्षों में कभी भी लौटाया जा सकता है। अरुण की योजना है कि वह फसल तैयार होने पर अपनी ऋण उपज का कुछ हिस्सा बेचकर इस ऋण की अदायगी करेगा। वह बाकी आलू की फसल के लिए शीत भंडार गृह में रखकर बैंकों से इसके बदले नया ऋण लेने के लिए दरख्वास्त देना चाहता है। बैंक उन किसानों को ऐसी सुविधाएँ देने के लिए तैयार है जो पहले भी खेती के लिए उनसे ऋण ले चुके हैं। श्यामलाल का कहना है कि उस उसने अपनी वन पॉइंट फाइव एकड़ ज़मीन को जोतने के लिए हर मौसम में उधार लेने की ज़रूरत पड़ती है। कुछ साल पहले वह गाँव के महाजन से ऋण लेता है, जिसे उसे पाँच प्रतिशत मासिक ब्याज देनी पड़ती है, साठ प्रतिशत वार्षिक। पिछले कुछ वर्षों में श्यामलाल गाँव के एक कृषि व्यापारी से तीन प्रतिशत की मासिक ब्याज की दर पर ऋण ले रहा है। जुताई के मौसम में शुरुआत होने पर व्यापारी ऋण पर कृषि संबंधी आगत ज़रूरत मुहैया कराता है, जिसे फसल तैयार हो जाने पर वापस करना होता है। ऋण पर ब्याज के अलावा व्यापारी किसानों से वादा कर वादा लेता है कि वह अपनी फसल उसी को बेचेगा। इस तरह व्यापारी निश्चित है कि ऋण की अदायगी समय से हो जाएगी। फसल की कीमतें फसल काटते समय फस कम होती है, इसलिए वह किसानों से कम कीमत पर फसल खरीदकर और बाद में कीमत बढ़ने पर बेचकर भारी मुनाफा कमाता है। व्यापारी को उस समय फसल खरीदने से मुनाफा होता है, वह फसल सस्ते में खरीदकर बाद में कीमतें बढ़ने पर बेचता है। रमा निकट के खेत में कृषि मजदूर के रूप में काम करती है। साल में कई महीने रमा के पास कोई काम नहीं होता। अपने रोज़मर्रा के खर्चों के लिए कर्ज लेना पड़ता है। अचानक बीमार पड़ने से या परिवार के किसी समारोह में खर्च करने के लिए भी उसे कर्ज कर्ज लेना पड़ता है। रमा कर्ज के लिए अपने मालिक, जो सोनपुर का मध्यम वर्गीय भूस्वामी है, आश्रित है। भूस्वामी उसे पाँच प्रतिशत मासिक ब्याज की दर पर ऋण देता है। रमा उस कर्ज को भूस्वामी के यहाँ काम करके वापस करती है। अधिकांशतः रमा को नया ऋण लेना पड़ता है, जबकि वह पुराना ऋण लौटा भी नहीं पाती। वर्तमान में भूस्वामी के पाँच हज़ार रुपये देने हैं। यद्यपि भूस्वामी उसके साथ अच्छा व्यवहार नहीं करता, फिर भी वह उसके लिए लगातार काम करती रहती है ताकि आवश्यकता पड़ने पर उसे ऋण मिल सके। रमा हमें बताती है कि सोनपुर में भूमिहीन लोगों के लिए ऋण का एकमात्र स्रोत भूस्वामी नियोक्ता ही है।
सहकारी समितियों से ऋण। बैंकों के अलावा ग्रामीण क्षेत्रों में सस्ते ऋण एक अन्य स्रोत सहकारी समितियाँ हैं। सहकारी समिति के सदस्य अपने संसाधनों को कुछ क्षेत्रों में सहयोग के लिए एकत्र करते हैं। कई प्रकार के सहकारी समितियाँ संभव है, जैसे किसानों, बुनकरों और औद्योगिक मजदूर इत्यादि की सहकारी समितियाँ। कृषक सहकारी समिति सोनपुर के नज़दीक एक गाँव में काम करती है। इसके तेईस सौ किसान सदस्य हैं। यह अपने सदस्यों से प्रा, जमा प्राप्त करती है। इस जमा पूंजी को ऋण धार मानते हुए इस सहकारी समिति ने बैंक से बड़ा ऋण प्राप्त किया है। इस पूंजी का इस्तेमाल सदस्यों को कर्ज देने के लिए किया जाता है। यह ऋण लौटाने के बाद कर्ज का दूसरा दौर शुरू किया जाता है। कृषक सहकारी समिति कृषि उपकरण खरीदने, खेती तथा कृषि व्यापार करने, मछली पकड़ने, घर बनाने आदि अन्य विभिन्न प्रकार के खर्चों के लिए मुहैया कराती है। भारत में औपचारिक क्षेत्र में साख। हमने ऊपर के उदाहरणों में देखा कि लोग विभिन्न स्रोतों से ऋण प्राप्त करते हैं। विभिन्न प्रकार के ऋणों को दो वर्गों में बांटा जा सकता है, औपचारिक तथा अनौपचारिक क्षेत्रक ऋण। पहले वर्ग में बैंकों की सहकारी समिति के लिए कर्ज आते हैं। अनौपचारिक उदारता में साहूकार, व्यापारी, मालिक, रिश्तेदार, दोस्त इत्यादि आते हैं। आलेख एक में एक में आप भारत के ग्रामीण परिवारों के लिए ऋण के विभिन्न स्रोतों को देख सकते हैं। क्या अधिक ऋण और औपचारिक क्षेत्र से आ रहे हैं या अनौपचारिक क्षेत्र से? भारतीय रिजर्व बैंक ऋणों के औपचारिक स्रोतों की कार्यप्रणाली पर नज़र रखता है। उदाहरण के लिए हमने देखा कि बैंक अपनी जमा का एक न्यूनतम नकद हिस्सा अपने साख अपने पास रखते हैं। आरबीआई नज़र रखता है कि बैंक वास्तव में नकद शेष बनाए हुए हैं। आरबीआई इस पर भी नज़र रखता है कि बैंक केवल लाभ अर्जित करने वाले व्यवसायियों और व्यापारियों को ही ऋण मुहैया नहीं करा रहे हैं, बल्कि छोटे किसान और छोटे उद्योग, छोटे कर्जदार इत्यादि को भी ऋण दे रहे हैं। समय समय पर बैंक द्वारा आरबीआई को यह जानकारी देनी पड़ती है कि वे कितना और किनको ऋण दे रहे हैं और उसी उसकी ब्याज की दरें क्या हैं। अनौपचारिक क्षेत्र में ऋणदाताओं की गतिविधियों की देखरेख करने वाला कोई संस्था नहीं है। वे ऐच्छिक दरों पर ऋण दे सकते हैं, उन्हें ना नाजायज़ तरीकों से अपने पैसे वापस लेने से रोक से रोकने वाला कोई नहीं है। लेकिन बैंक हमारी उच्च आय क्यों चाहेगा?
औपचारिक ऋणदाताओं की तुलना में अनौपचारिक क्षेत्र के ज़्यादातर ऋणदाता कहीं अधिक ब्याज वसूल करते हैं, इसलिए अनौपचारिक ऋण कर्जदाता को अधिक महंगा पड़ता है। ऋण की ऊंची लागत का अर्थ है कर्जदार की आय का अधिकतर हिस्सा ऋण की अदायगी में ही खर्च हो जाता है, इसलिए कर्जदार के पास अपने लिए कम आय बचती है, जैसा कि हमने सोनपुर में श्यामलाल के मामले में देखा। कुछ मामलों में ऋण की ऊंची ब्याज दरों के कारण कर्ज वापस करने की रकम कर्जदार की आय से अधिक होती हो जाती है। इसके कारण ऋण का बोझ बढ़ जाता है, जैसे हमने सो, सोनपुर की रमा के मामले में देखा, और व्यक्ति ऋण जाल के फंस जाता है। ऐसा ही, ऐसा भी संभव हो कि लोग कर्ज लेकर अपना उद्यम शुरू करना चाहते हैं, वे ऋण से अधिक लागत को देखकर पीछे हट जाएं। इन सभी कार, कारणों को देखते हुए बैंकों और सहकारी समितियों को ज़्यादा कर्ज देना चाहिए। इसके जरिए लोगों की आय बढ़ सकती है और बहुत से लोग अपनी विभिन्न ज़रूरतों के लिए सस्ता कर्ज ले सकेंगे। वे फसल उगा सकते हैं, कोई का कारोबार कर सकते हैं, छोटे उद्योग इत्यादि लगा सकते हैं। वे नया उद्योग लगा सकते हैं या वस्तुओं का व्यापार कर सकते हैं। सस्ता और सामर्थ्य के अनुकूल कर्ज के विकास के लिए अति आवश्यक है। औपचारिक और अनौपचारिक साख किस, किसे क्या मिलता है? आलेख टू में शहरी क्षेत्रों के लोगों के लिए ऋण औपचारिक और अनौपचारिक महत्व के दिखाया गया है। आलेख में गरीब से अमीर लोगों के चार भागों में बांटा गया है। आप देख सकते हैं कि शहरी क्षेत्रों में निर्धन परिवारों की कर्जों की पचासी प्रतिशत जरूरतें अनौपचारिक स्रोतों की पूरी होती है। इस, इसी की तुलना में आप शहरी इलाकों में अमीर परिवारों से कीजिए। आप क्या देखते हैं? उनके केवल दस प्रतिशत कर्ज अनौपचारिक स्रोतों से है, जबकि नब्बे प्रतिशत अनौपचारिक स्रोतों से है। इस तरह तस्वीर तस्वीर ग्रामीण क्षेत्रों की भी है। अमीर परिवार अनौपचारिक औपचारिक ऋणदाताओं से सस्ता ऋण ले रहे हैं, जबकि गरीब परिवारों को कर्ज के लिए बहुत सारा पैसा देना पड़ता है। इन सबसे क्या पता चलता है कि पहला औपचारिक स्रोत अभी भी ग्रामीण परिवारों की कुल ऋण जरूरतों के केवल पचास प्रतिशत पूरा कर पाता है। बाकी जरूरतें अनौपचारिक स्रोतों से पूरी होती है। अनौपचारिक ऋणदाताओं के लिए उधार पर आमतौर पर ब्याज की दरें बहुत अधिक होती है और यह उधार कर्जदाताओं की गरीब परिवार शहरी परिवारों के लिए लिए गए कुल ऋण प्रतिशत औपचारिक तथा कितना प्रतिशत अनौपचारिक। नीला जो है अनौपचारिक स्रोतों के ऋण की प्रतिशत को दर्शा रहा है और और बैगनी औपचारिक प्रतिशत ऋण, औपचारिक स्रोत से ऋण का प्रतिशत दर्शा रहा है।
कम संपत्ति वाले परिवार, समृद्ध परिवार। देखिए समृद्ध परिवार को ज़्यादा मिल रहा है औपचारिक से, अमीर परिवार को भी ज़्यादा मिल रहा है औपचारिक से, और देखिए कितना कम मिल रहा है गरीब परिवार को औपचारिक के बदले, अनौपचारिक से ज़्यादा इनको पचासी परसेंट मिल रहा है। आय बढ़ाने का काम कम ही कर पाता है, इसलिए बैंकों को सहकारी समिति को अपनी गतिविधियाँ विशेषकर ग्रामीण इलाकों में बढ़ाने की ज़रूरत है ताकि कर्जदारों और अनौपचारिक स्रोतों पर से निर्भरता घटे। दूसरा, यदि एक तरफ औपचारिक स्रोत के ऋणों का विस्तार होना चाहिए तो दूसरी ओर यह भी जरूरत है कि यह ऋण सभी लोगों को प्राप्त हो सके। वर्तमान समय में अमीर परिवार ही औपचारिक स्रोतों से ऋण प्राप्त करते हैं, जबकि गरीब परिवारों को अनौपचारिक स्रोतों पर ही निर्भर रहना पड़ता है। यह जरूरी है कि औपचारिक ऋण का सबसे अधिक समान वितरण हो ताकि गरीब परिवार भी सस्ते ऋण का फायदा उठा सके। कुछ क्वेश्चन है। रजाई की सिलाई करता एक मजदूर, क्या आप मानते हैं कि बैंक मुझे ऋण देगा? क्या लगता है आपको? निर्धनों के स्वयं सहायता समूह, निर्धनों के स्वयं सहायता समूह। पिछले खंड में हमने देखा कि निर्धन परिवार ऋण के लिए अब भी औपचारिक स्रोतों पर निर्भर है, अनौपचारिक सॉरी। ऐसा क्यों? भारत के सभी ग्रामीण क्षेत्रों में बैंक मौजूद नहीं है, जहाँ कहीं मौजूद भी है बैंकों से कर्ज लेना अनौपचारिक स्रोत से कर्ज लेने की तुलना में ज़्यादा मुश्किल है। जैसा कि हमने मेघा के मामले में देखा, बैंक से कर्ज लेने के लिए ऋण ऋण ऋणाधार और विशेष कागजातों की ज़रूरत पड़ती है। ऋणाधार की उप अनुपलब्धता का एक प्रमुख कारण है जिसमें गरीब बैंकों के ऋण नहीं ले पाते। दूसरी ओर अनौपचारिक ऋणदाता जैसे साहूकार इन कर्जदारों को व्यक्तिगत स्तर पर जानते हैं और इस कारण अक्सर बिना ऋणधार के ही ऋण दे देते हैं के लिए तैयार हो जाते हैं। कर्जदार जरूरत पड़ने पर पुराना ऋण चुकाए बिना भी नया कर्ज लेने के लिए साहूकार के पास चले जाते हैं, लेकिन महाजन ब्याज की दरें बहुत ऊँची रखते हैं, लेन देन की लिखी पढ़ी लिखा पढ़ी भी पूरी नहीं करते और निर्धन कर्जदारों को तंग करते हैं। हाल ही के वर्षों में लोगों ने गरी गरीबों को उधार देने के लिए कुछ नए तरीके अपनाने की कोशिश की है। इनमें से एक विचार ग्रामीण क्षेत्रों में गरीबों, विशेषकर महिलाओं को छोटे छोटे स्वयं सहायता समूहों में संगठन करने और उनकी बचत पूंजी को एकत्र करने पर आधारित है। एक विशेष स्वयं सहायता समूह में एक दूसरे के पड़ोसी पंद्रह से बीस सदस्य होते हैं जो नियमित रूप से मिलते हैं और उसे बचत करते हैं। प्रति व्यक्ति बचत पच्चीस रुपये से लेकर सौ रुपये या अधिक हो सकती है। यह परिवारों की बचत करने की क्षमता पर निर्भर करता है। सदस्य अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए छोटे कर्ज समूह से ही कर्ज लेते हैं। समूह इन कर्जों पर ब्याज देता है, लेकिन यह साहूकार द्वारा लिए जाने वाले ब्याज से कम होता है। एक या दो वर्ष के बाद अगर समूह नियमित रूप से बचत करता है तो समूह बैंकों से ऋण लेने के योग्य हो जाता है। ऋण समूह के नाम पर दिया जाता है और इसका मकसद सदस्यों के लिए स्वरोजगार और अवसरों का सृजन करना है। उदाहरण के लिए सदस्यों को छोटे छोटे कर्ज अपनी गिरवी ज़मीन छुड़वाने के लिए, कार्यशील पूंजी की ज़रूरतें, बीज, खाद, बाँस और कपड़े खरीदने के लिए, घर बनाने, सिलाई और मशीन, हथकरघा, पशु इत्यादि संपत्ति खरीदने के लिए दिए जाते हैं। बचत और ऋण गतिविधियों से संबंधित ज़्यादातर महत्वपूर्ण निर्णय समूह के सदस्य स्वयं लेते हैं। समूह दिए जाने वाले ऋण का लक्ष्य, उसकी रकम, ब्याज दर, वापस लौटाने की अवधि आदि के बाद के बारे में निर्णय करता है। इस ऋण को लौटाने की ज़िम्मेदारी भी समूह की होती है। एक भी सदस्य अगर ऋण वापस नहीं लौटाता तो समूह के अंदर सदस्य इस मामले को गंभीरता से लेते हैं। इसी कारण बैंक निर्धन महिलाओं को ऋण देने के लिए तैयार हो जाते हैं। जब वे अपने को स्वयं सहायता समूह में संगठित कर लेती है, यद्यपि उसके पास कोई ऋण ऋणाधार नहीं होता। इस तरह स्वयं सहायता समूह कर्जदारों को ऋण ऋणाधार की कमी की समस्या से उबरने में मदद करते हैं। उन्हें समयानुसार विभिन्न प्रकार की आवश्यकताओं के लिए एक उचित ब्याज पर ऋण मिल जाता है। इसके अतिरिक्त यह समूह ग्रामीण क्षेत्रों में गरीब को संगठन संगठ गरीबों को संगठित करने में मदद करते हैं। इससे न केवल महिलाएँ आर्थिक रूप से स्वावलंबी हो हो जाती है, बल्कि समूह की नियमित बैठक के ज़रिए लोगों को एक आम मंच मिल जाता है, जहाँ वह तरह तरह से सामाजिक विषयों, स्वास्थ्य, पोषण और घरेलू हिंसा इत्यादि पर आपस में चर्चा कर पाती है। गुजरात के महिलाओं की स्वयं सहायता समूह की बैठक। बांग्लादेश का ग्रामीण बैंक। बांग्लादेश ग्रामीण बैंक का उचित ब्याज दरों पर गरीबों की ऋण ज़रूरतों को पूरा करने का बड़ा सफल इतिहास है। इसका शुरुआत इसकी शुरुआत 1970 में एक छोटे पैमाने पर हुई। वर्ष उन्नीस सौ अठावन में ग्रामीण बैंक के अब नौ लाख सदस्य थे, जो बांग्लादेश के इक्यासी हज़ार छः सौ गाँव में फैले हुए थे। इससे ऋण लेने वाली ज़्यादातर महिलाएँ जिनका संबंध समाज के गरीब तबके से है। इन कर्जदारों ने ने दिखा दिया है कि न केवल गरीब महिलाएँ भरोसेमंद कर्जदार हैं, बल्कि वे विभिन्न तरह की छोटी आय वाली गतिविधियों को सफलतापूर्वक शुरू करने और चला चला सकने में सक्षम हैं। अगर गरीब लोगों को कहीं और उचित शर्तों पर ऋण उपलब्ध कराया जा सकता है तो लाखों छोटे लोग अपनी छोटी छोटी गतिविधियों के ज़रिए विकास का सबसे बड़ा चमत्कार कर सकते हैं।
मोहम्मद यूनुस ग्रामीण बैंक संस्थापक 2006 में शांति के लिए नोबेल पुरस्कार इनके से सम्मानित है मोहम्मद यूनुस को। सारांश, इस अध्याय में हमने मुद्रा के आधुनिक रूपों और बैंक, बैंकिंग प्रणाली से इसके संबंधों को देखा। एक तरफ जमाकर्ता अपनी धन बैंकों में रखते हैं, दूसरी तरफ कर्जदार बैंकों से ऋण लेते हैं। आर्थिक गतिविधियों के लिए ऋण की जरूरत होती है। जैसा कि हमने देखा, ऋण के सकारात्मक प्रभाव हो सकते हैं या कुछ परिस्थितियों में वे कर्जदार की स्थिति और बदतर कर सकते हैं। ऋण विभिन्न स्रोतों से उपलब्ध होता है। ये औपचारिक और अनौपचारिक दोनों तरह के स्रोत हो सकते हैं। औपचारिक और अनौपचारिक ऋणदाताओं में ऋणों की शर्तों में बहुत फर्क हो सकता है। वर्तमान समय में अमीर परिवार औपचारिक स्रोतों से ऋण लेते हैं, जबकि गरीबों को भी अनौपचारिक, अभी अनौपचारिक स्रोतों से निर्भर है पड़ता है। यह अनिवार्य है कि औपचारिक क्षेत्र में कुल ऋणों के में वृद्धि हो ताकि महंगे ताकि महंगे अनौपचारिक ऋण पर भी निर्भरता कम हो। साथ ही बैंकों और सहकारी समितियों के इत्या, समितियों इत्यादि से गरीबों को मिलने वाले औपचारिक ऋण का हिस्सा बढ़ना चाहिए। ये दोनों कदम विकास के लिए ज़रूरी है।